पान्ये सभापती जी, जिसकी जात का पता नहीं, वो गन्ना की बात करता है जितना मेरा आप लोग इंसल्ट करना चाहते हैं, आप खुशी से करिए आप रोज करिये, मगर एक बात मर भूलिए, जाती जन्गना को हम यहाँ पास करके दिखाएंगे आप जाती केज़े पूछ सकते हैं, आप बताएं जाती केज़े पूछ सकते हैं आप पूछ के दिखाऊ जाती को धन्यवाद सभबती महदे, मैं आपका भार प्रकट करता हूँ आपने पार्टी का जिन्होंने मुझे बूलने का अफसर दिया, मैं बदाई देता हूँ श्रीमत निर्मला सीतारमन जी को मानने वितमंत्री जी को, जिन्होंने सात्वा लगातार बजट दिया है, ये किवल कें इसकी बुरी-बुरी प्रशंचा सब तरफ से हुई, लेकिन एक नेता नहां खड़े ओकर जिस तरह से पहले कटाक्ष किया कमल पर, ना जाने कमल से उनको क्या विरोध है, लेकिन कमल के लिए, कमल का अगर शब्द का परियोग, राजीव नाम के लिए भी किया जाता है, कम कमल को बुरा दिखाने का परियाज किया गया, अरे बैर, यह बात सही है कि हमारा चुनावचिन कमल का फूल है, और जंत ने तीसरी बार लगाता, और हमें सत्ता में बिठाने का काम किया है, लेकिन केवल ये कमल का फूल नहीं, इन्हों ने अफमानित कुछ और करने का काम भी किया मैं उसका थोड़ा उलेख यांपर जूरू करना चाहता हूं ये कमल इससे जुड़ा हुआ नाम राजीव भी है और राजीव आप जानते हैं किसका नाम है आप सब जानते ही हैं तो क्या उनको भी बुरा समझते हैं क्योंकि इन्हों ने राजीव को हिंसा के साथ जो कमल है और जिस पदमासन मुद्रा में सिंदू सब्यता में भगवान शिप की पशुपती नात के रूपे मूर्ती मिली थी लोकमानिय तिलक पदमासन मुद्रा में ही समाधिलीन हुए थे आप कहते हैं कमल के चारों तरफ हिंसा है आप कमल का पान नहीं कर रहे हैं आप बलक महायोगी भगवान शिव भगवान बुद्ध और लोक माने तिलक जैसे महापुर्शों का आप मान कर रहे हैं इसलिए अगली बार कमल के बारे में सोच बोलने से पहले थोड़ा सोच कर बोलिए कि आप किस-किस का आप मान कर रहे हैं और किबल रील के नेता मत बनिये मीम्स आपकी खूब बनती है रील नेता बनने के लिए सच बोलना पड़ता है और और सर कुछ लोग कुछ लोग एक्सिडेंटल हिंदू है और महापारत का ग्यान भी एक्सिडेंटल है और उस नेता के लावा और कौन नहीं जानता कि महापारत में अभीमन्यू का वद साथ महारतियों ने मिलकर किया था जैदरत, दुरियोधन, दुशाशन, करण, दुरोनचार्य, कृपाचार्य और शकुनी लेकिन राहुल जी ने कभी महापारत अब मुझे तो पता नहीं पढ़ा बनी पर देखा भी नहीं होगा शायद शायद सर मुझे लगता है अंकल सैम ने लिखकर दिया होगा अंकल सौरोस ने लिखकर दिया होगा कहीं से परची बनकर आई होगी और पूल डूड बनने का प्रयास किया होगा मैं इतना ही कहूंगा कल जो चक्रव्यू में फिसाने के बात कर रहे थे वो करण को करना कह रहे थे कृपाचारिया जी को कृपचाय बोल रहे थे चलिए छोड़ियो उसको अद्यक जी कल तो ऐसा लग रहा था सदन के अंदर महाभारत पर इतना सारा ज्यान दिया गया कि एक समय ऐसा लगा बी आर चोपड़ा के महाभारत के धारवाई का संगीत गूजने लगा हो और कहीं न कहीं उन्होंने एक बार महाभारत पढ़ने के लिए फिर प्रेरित किया मगर इस बार महाभारत पर मैंने एक नई पुस्तक पढ़ी जो उनकी पार्टी के विद्वान सांसद जो इस सदन के सदस्य भी है उन्होंने लिखी है और उस पुस्तक का नाम है The Great Indian Novel राहुल जी को अगर महाभारत और चक्रवियू के विशे में विश्तरिज जानकारी लेनी है तो आपने उस सांसद से वो संपर्क कर सकते हैं और मैं बताऊंगा शेशी थरूर जी ने शायद वो ही राहुल गांदी जी को बता दे या बताएंगे ने तो मैं बताता हूँ कि आपने महाभारत और भारत के Messiah को मिलाकर जो अपन्यास लिखा है उसके पात्र कौन-कौन है इस अपन्यास में धितराष के रूप में किस नेता को दिखाया गया है कौरव किस पार्टी को कहा गया है इस अपन्यास में प्रियधर योधनी कौन है जब राहुल जी को इसका पता चलेगा तो मुझे लगता है कही न कही शेशी थरूर जी पर कारवाई ना हो जाए लेकिन क्या है साथ ये लोग तो संविधान दिखाते थे पढ़ते नहीं थे मैंने उस दिन पूछी लिया कितने पन्ने होते तो वो भी नहीं बता पाए मैंने उसके बाद पूछा किये जो आप संविधान की कौपी लेकर चलते हो इसका प्रिफेस पड़ा है इसका फोरवर्ड पड़ा है इसकी परस्तावना किसने की है केके वेनु गोपाल जो सॉलिस्टर जर्नल इनकी सरकार के समय भी रहे होंगे सीनियर एड़ोकेट है या गोपाल शंकर नराइन जो सीनियर एड़ोकेट है उन्होंने उसकी परस्तावना की थी और परस्तावना में लिखा था कि कैसा काला अध्याए वो एमर्जंसी का समय था और ये संबिदान जो डॉक्टर बी आर अम्बेत करजी ने दिया अगर ये नहीं दिया होता तो आम जन्मानस को अपने अधिकारों का पता भी नहीं लगता लेकिन इनों तो उसको पड़ा ही नहीं था लेकिन केवल कॉपी दिखा रहे थे इतने दिनों से साब ऐसे ही महाभारत पर भी ऐसी हालत लग रही है और मुझे लगता है और नहीं तो गूगल दाता तो थे इनसे पूछ लेते आप क्या करते हो साब साथ मों को बताया करो सर इस उपनियास के माने सभवती जी इस उपनियास के मताबिक जिस पार्टी के सर्वे सर्वा आप हैं उस उपनियास के उस उपनियास के वही कौरो पार्टी हैं मैं अपनी तसली के लिए कुछ पंक्तियों को यहां उध्रित कर देता हूं मैं कोट कर रहा हूं सर page number 245 से the India of which Dhritarashtra assumed the leadership on 15th August 1947 had just been through a cathartic process of regeneration another stage in this endless cycle अब 15 August 1947 को परधानमंत्री के रूप में मोदी जी तो नहीं थे और यह कह रहे हैं कि जिरों ने 15 August 1947 को उस समय वो सताली थी वो धृतराश्ट थे तो धृतराश्ट किसको कहा गया धृतराश्ट को किसको कहा गया अब आपने मुझे बांध रख्या स्पीकर ने कहा है स्पीकर मोदी ने कहा कि उस समय के लोगों का नाम ने लए तो प्रथम परधानमंत्री जी को धृतराश्ट मैंने नहीं कहा इनके अपने ही सांसद्रे अपने ग्रेट इंडियन नोवल में कहा है शाशी तरूर जी कहा है कहीं चिप तो नहीं गए है आज हो कौस हो सकता है फिर देखिये प्रिया दुर्योधनी और धृतराश्ट के विशे में क्या लिखा है I quote from page 293 In Delhi, blind धृतराश्टरा रूल विद प्रिया दृतराश्टनी बाइस साइट and he pledged the nation not so much to the gas and hot water of his Fabian preceptors but to smoke and steam of the modern industrial revolution their ancestors had denied this country Sir, you all know that in this country who was a Fabian society and who was this Fabian society and who was this Fabian society about it nobody has written about it you have written about it Aray, wow, there is also an emergency church in this country that this country has Like the A one big city This country This country norday the country कभी पूल नी पाएगा जिसने देश के लोगों काथिन शब्द एमर्जंसी के बारे में भी पताया सर तो हम चर्चा कर रहे थे थे ग्रेट इंडियन नॉबल के अध्याए सेवंध बुक की जिसमें प्रिये दुर्योधनी और उनके प्रिये पात्र शंकर देश में आपात काल लगाने की योजना बना रहे थे सर में पढ़ता हूं कि शंकर ने क्या काई कोट वट यू कोट दूना इस तु डेक्लियर अन इंटर न इंटर न सीज अ ग्रेव थेट तो इस डेविलिट एंट सेविलिट इंट इंट पेल पे नेशन So, what you could do now is to declare an internal cease, a grave threat to the stability and security of the nation from internal disruption. No one has ever defined the permissible procedures under an internal cease, which leaves it to more or less up to us to define them. Shaakuni added. And the next, sir, from page 366, I quote, not to mention censorship of the press. Not to mention censorship of the press, which is nowhere explicitly ruled out in the constitution, suspension of certain fundamental rights, free speech, assembly, and that sort of things, and measures to put up the judiciary in their place. I said, this is a set of shakuni. Sir, this is a set of shakuni. Can be visible. Sir, this is a set of shakuni. And I want to say that, sir. Mani Anraak ji, please send a book to Gaurav ji. Sir, I will send a copy of Gaurav ji. Sir, I will send a copy of Gaurav ji. Sir, I'm talking about that, sir. So, I'm talking about that, sir, I was so-called… थी जिनोंने एमर्जंसी लगाई थी एक नेता की स्वरगे दादी जी भी है और मैं उनके नाम के आगे प्रियर दर्शनी भी लिखा जाता था और उन्होंने एमर्जंसी लगाई थी लेकिन मान्यसभा पती जी मैं कहना चाहता हूं दुशाशन और दुर्योधन दोनों बहुती दुष्ट और बदमाश हो सकते थे लेकिन उन्होंने भी कभी एमर्जेंसी नहीं लगाई थी दुशाशन और दुर्योधन दुष्ट भी हो सकते हैं दुश्मन भी हो सकते हैं बदमाश भी हो सकते हैं लेकिन उन्होंने भी emergency नहीं लगाई थी सर पूरे उपनियास में 74 बार कॉरव और कॉरव पार्टी की चर्चा हुई हर एक में कॉंग्रेस का चिरित्र धलगता है राहुल जी सदन में हजारों साल पूर हुए महाभारत की कहानी सुना रहे थे मगर उनकी अपनी पार्टी के पड़े लिखे एक विद्वान पूर्मंतरी और संसद आज के महाभारत की कहानी लिखते हुए बताते हैं कि कौन कॉरव था कौन शकुनी था कौन दृत्राश था कौन दुसाशन था कौन दुर्योदन था कौन करन था जरूर पढ़िएगा सब के किरदार उसी में मिलने वाले है और शाहिए जिस समय शशित रूर जी लिख रहे थे उस समय आपका टैलेंट उनको पता नहीं तो नहीं तो सौप पन्ने तो आप पे ही लिख देते साब आप चाहते कारवाई हो जाए कल जब राहूल गांदी जी चक्रवी उपर बहुत ग्यान दे रहे थे तो पीछे दो लोग कुमारी शैलजा जी और दिपिंदर जी बैठ कर मुस्करा रहे थे अब शायद राहूल जी वो पीछे हस तो रहे थे लेकिन आप एक बाद जुरू कर लीजिए चक्रवीउ के परिपेख्ष में इन दोनों से बैतर कौन बता सकता है रहना के चुनाब आने वाले हैं जान लीजिए कि कौन शकुनी है और कौन अभिमन्यू है नहीं तो बहुत देर हो जाएगी आपको एक और सुजाव है और मैं इतना जुरू कहूंगा आपने तो कई सारे चक्रवीउ बनाने का काम किया सर और जब उस समय किशोर अभिमन्यू पर कौर्वो ने यूद नीती के विप्रीत जाकर प्रहार किया था मैं कुछ कहना जाता हूँ इतने में पुत्र दुर्शाशन ने पीछे सा था वार किया निश्प्राण हुए एक गदा से सिर पर था प्रहार किया मा धर्ती की गोद में वे आँख मूंद कर सो गया अंबर का तेजस्वी तारा धूम के तू साख हो गया लेकिन कोई तारे का तेज फीका नहीं कर सकता वीरकती पाकर अमर हुआ हो कभी नहीं मर सकता है पुत्र सुबद्रा कुरुक्षेतर में जिसकी अमर कहानी थी नौ मा मैं सीखी विद्या जब सोला साथ जवानी थी अब उस अभिमन्यू को जिसने सारे चक्रु के तोड़ने का काम किया मैं इतना ही कहूंगा चक्रु का परसंग छोड़कर छेड़कर आपने अच्छा गिया इस देश ने बहुत सारे चक्रु देखें से नाम लेने के मांगिया, मैं दूसरी तरह से बोलता हूँ पहला कॉंघ्र दूसरे पहले परधानमंत्री NG फिर सीसरा किरदार IG, पूर परधानमंत्री चौथा PG1 उस समय के परधानमंत्री पांचवां SG, छेवां RG2 और सातमा आप सब जानते ही हैं आप समधार हैं समध गए होंगे सर पहले ने पहले चक्रवी उन्हें देश को विभाजन कराया पहले चक्रवी ने देश का विभाजन कराया और दूसरे जो NG उन्हें देश को कश्मीर की समस्या दी और चीनियों को भारत की भूमी सोगात में दी सर्थ दीसरी तीसरे चक्रवियू आईजी ने पूर परदान मंतरी आईजी ने देश को आपात काल दिया अमर्जन्ची दी और पंजाब अशांती दी पंजाब में अशांती दी चौथे जो आरजी वन हैं आरजी वन ने आरजी वन ने बोफोर किया और सिखों का निस्ताहार किया पांचवे ने पांचवे जो ऐसी हैं उन्होंने सनातन धरम परंपरा के प्रती नफरत का नेरेटिव बनाया बारा लाग के क्रोड के घोटालों को सेलक्शन परदान किया देश की आर्थिके रुत्वियस्ता को भंवर जाल में फसाया और छटे ठहरे आप जिन्होंने पिछले पंदरा सालों में देश की राजनिती संस्थिय परंपरा और संस्कृत को इतना नुक्सान पहुंचाया जितने कि ये बाकी छे मिलकर चक्रवियू एक साथ मिलकर भी नहीं कर पाए और रही सातमी उनका मैं नाम नहीं लूँगा मैं इतना ही कहूंगा सभापती जी सातों चक्रवियू ने मिलके देश को गरीपी भूक मरी अतंगवाद कट्रवाद जैसे अंगिंत चा दुश्चक्रों में फसा दिया था देश को हमने आपके दुश्चक्रों से बचाया है अजाद कराया और मानिय परदान मंतरी मोदी जी के नेतरतम में विकास रत को आगे बढ़ाया आज दुनिया में भारत को पांचवी बड़ी अप्ष्वी अस्ता बनाया पांचवी अप्ष्वी अस्ता बनाया आप जिस अब मन्यों को गेरने की कोशी पिछले 22 सालों से कर गुजरात से लेके दिली तक आपके योधा और आपकी सरकारे निपट गई लेकिन आप गुंगो घेर पाए क्योंकि यो जनता के दिलों में बसे है आज यहां 293 मन्यों बैटे हैं बले ही आपके पास करण जैसे धुरंदर हो शकुनी जैसे कुटिल रन नितिकार हो धरम हम हमारे साथ है धरम हमारे साथ है भले ही भले ही आपके पास नराइनी सेना हो लेकिन स्वय भगवान क्रिशन हमारे साथ है हमारे साथ हमारे साथ हमारे साथ हमारे साथ शीरी रगुनात दो किस बात की चिंता शरण में दिखाया हमारे साथ शिर्व रगुनात तो किस बात की चिंता चरण में रख दिया जब मात तो किस बात की चिंता हमारे साथ तो जनता रूपी रगुनात है और आगे भी रहने वाला है आप देखिए ये कल से हलुआ बंड़ने की बात कर रहे थे अध्यक्ष मोदे कॉंग्रसियों के कंदे पर सवार होकर सैर करते हैं जैसे मदारी के कंदे सर तो देखें मानने आप असत्य कहें अमकारवाई कहसा में मानने सभापती जी मिस्टर बेनु के पाई जी मानने सभापती असत्य के पैर नहीं होते और यह असत्य कंदे पर सवार होकर सैर करता है जैसे मदारी के कंदे पर बंदर होता है वैसे राउल जी के कंदे पर बंदर होता है जैसे मदारी के कंदे पर बंदर होता है जैसे राउल जी के कंदे पर बंदर होता है जिसे वो रोज याप पसब परोस्ते हैं ये बजट पर सदन पर आप भी इस थी निर्मानिय सभापती जी जिस व्यक्ति को बजट निर्मान की प्रक्रिया का पता ना हो संचदिय कारें में रूची ना हो मातर अध्यादेश को फ़र्णने का काम किया हो उससे क्या पेक्षा की जा सकती है मैं पूछना जाता हूँ हलवा किसको मिला मैं पूछता हूँ हलवा किसको मिला राउल जी बताईए हलवे की बात की थी जीब कोटाले का हलवा किसने खाया बोफोर्ज कोटाले का हलवा किसने खाया अंत्रिक्स देवाज कोटाले का हलवा किसने खाया? नाशनल हराल के कोटाले का हलवा किसने खाया? सबमरीन कोटाले का हलवा किसने खाया? अगस्ता बेस्लेंड कोटाले का हलवा किसने खाया? कुजी सकैम हलवा किसने खाया? कॉमन वेल्स केम का हलवा किसने खाया कोईला खुटाले का हलवा किसने खाया वालमी की योजना खुटाले का हलवा किसने खाया चारा खुटाले का हलवा किसने खाया यूरियास केम का हलवा किसने खाया राहूल जी हलवा मिटाता है फीका मान इनिये मानियेद, सभाबती जी, कुछ लोग, कुछ लोग OPC की बात करते हैं, मैं ये कहता हूँ, इनके लिए OPC है, गौरब सुनिये, गौरब बड़ा इंपोर्टेंट है, मैंने, सर इनके लिए OPC का मतरब है, और ब्रदों लौ कमिशंशन और ब्रदों है काम करने वाली पार्टी, आदर बैकवर्ट कास की बात करती है, तो आर्नी को भी पंके के साथ लटकर आतम हत्या कर लेनी चाहिए। मतलब जिस पार्टी के जिस पार्टी ने अपने पार्टी के अध्यक्ष जो एक पिछड़े बंची समाथ से आते थे उनको धोती से खींद कर पार्टी से बार निकाल दिया हो उसके शहजादे हमें क्या पांट रहें? अरे साब इनको पहले तो अलोपी का मतलब समयना पड़ेगा यह लीडर ओप प्रोपोगेंडा नहीं लीडर ओपोजिशन है इसका मतलब इडर ओपोजिशन है आप जवाब आपका दे रहा है मानी मंत्री यह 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 सुलिए मानी गवरो जी मानी गवरो जी आप या मानी सदसी जो कह रहे हैं मैं समझता हूं कि मानी राहूल जी यह लूपी उन्होंने भी बात कही सरकार पे के लिए नाम लिया तो इसका जवाब अगर वो दे रहे हैं अन पार्लेमेंटी वर्ट जो होगा इसको मैं स्पंज करता है अन पार्लेमेंटी अमराग ठाकुर जी आप देखिए मैं इतना ही कहना चाहता हूं क्या बंद कर दें क्योंकि लोपी का मतलब लीडर आफ संदी है ठीक असत्य है निराधार जी सर उसके एक है निराधार है सर ओपी सी की बात ओपी सी की बात जनगन्ना की बात बहुत की जाती है माने सभापती जी जिसकी जात का पता नहीं वो गन्ना की बात करता है जिसकी जाद का पतन ने उकरना की बात करता है मान्य सभापती जी मान्य अख्लेश जी आपने जो बात को ले रहा हूँ मैं उन्हों में जो बात कही है आप जो विरोध करें मैं उसको दिख्वा लूँ आप जो बात कहीं इसको मैं दिख्वा लूँ मान्या सभापती जी जी तिलिए आप बठ गें Bennett आप बढ़ें आप बढ़े जैंगे पीचे दावरो जी तो इसी सदन में इसी सदन में एक पूर पर्धान मंत्री जी ने RG1 ने OBC को अरक्षन देने का विरोध किया था RG1 ने OBC को अरक्षन देने का विरोध किया था एक में मानि मंत्री जी ने OBC मानि मन्तिर जी आप लोग बैठ जाएं मानिम्त्री जी की स्पीज खतम हो जाए बेठी आप लोग बैठ जाएं मैं आप तो पड़िए उनके बाद केंपने इंसल्ट किया मुझए बोलने जिए उनकी बास था-पिर शहीं протब में आप उसर दूं किस इसको инजंट करने जे! आपको तूम्या़ यहा? ड़िए जाए लिए रूपकर दोसूझ में, सर एक में माने का हुआ है आप सब लोग बँखियोन आप छूब डिए निज़ए अपझा अब लीडर वा ओपोजिटिन व्याएं अभी यह पराउ इस पिला रहा हुए तो पहले बेढ़ जाएं पहले लोग बेढ़ हैं फिले सब लोग बैढ़ जाए हैं सब लोग बैढ़ जाएं तो मैं आपको इलाओ करूगा सब बैढ़ जाएं मेरे बास नहीं पारें मैं आपको अलाओ करूगा, पहले सब बैठ जाए, हाउस इन ओर्डर होगा, दौरो जी आप भी बैठ जाए, मैं लीडर अपपो अलाओ कर दे रहा है, अगर आप ये कह रहें कि हमें इंसल्ट किया गए, मैं बिल्कुल आपको अलाओ करूँ, सर दीजे सर, बोलने दीजे सर, सर, बोलने दीजे सर, मैं आपका नाम तो लूँ हूँ, राहुल गादी, स्पीकर सर, देखिये, जितना मेरा आप लोग इंसल्ट करना चाहते हैं, आप खुशी से करिये, आप रोज करिये, मगर एक बात मर भूलिये, जाती जनगरना को हम यहाँ पास करके दिखाएंगे, सर, मुझे लगता था, कि इनको भाशन देने से पहले पर्ची आती होगी, लेकिन हर बार इंट्रवेंशन के लिए पर्ची आती है, अपने बल्बूते पेर, सर, उधार की बुद्धी से राजनिती नहीं चलती है, उधार की बुद्धी से राजनिती नहीं चलती है, यहाँ पर्ची लेने से काम इतना ही कहूंगा उधार की बुद्धी से राजनिती नहीं चलती है आजकल कुछ लोगों पर जाती का जर्गनना का भूत सभार है सर लेकिन मैं इतना कहूंगा सर सर मैंने क्या कहा था सर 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 मानने सभापती जी मैं कंपीर बात कर रहा हूं यह नहीं सुन रहे हैं मैं अनक्राइब हैं तक था सर तक कि मानने सभापती जी नहीं रहूं गांधी जी अपनी यह कुणां इनको समय देगा जी सर मैंने कहा था कि जिसको जात का पता नहीं वो गंणती बात करता है मैंने नाम किसी का नहीं लिया था सर नाम तो किसी का नहीं लिया था नाम किसी का नहीं लिया था लेकिन जवाब देने कौन खड़े हो गए सर मैं कहना चाहता हूं मानिये सभापती थी अगर आप देखेंगे कर दो कि अप्राइब को बिठा के मैंने मानि राहूल गाधी को समय दिया मैंने अंधार ठाकूर जी विठाके तो किरिक्या आप लोग जब एलोपी लोपी को टाइम मिल गया लोपी को टाइम मिल गया तो आप सदन में ब्युधानिगे अब फिर बोलना चाहते हैं खड़े हो जाईए अब फिर बोलना चाहते हैं घर जाए अब आपने बिल से बागे लोपी बिल से तु जाहिए अगर मैं आपके लोपी को टाइम दे रहा हूं तो आप दो नाके आज़को नाके अज़ु कर लाटे है। राहुन जुवस्टी मैं जुआ करनें राहून जी हमने आपको समझ दिया आपको अपने मम्बर से कहीए बढ़े तब को आपको लेगे। मैट मिल जाएगा आपको मैट मिल जाएगा बेल खाली कर दीए इतनी अच्छा बर्सा पूरा देश इतनी अच्छा बजट पेश्टी दे रहा है आप अपने लीडर का सम्मान करें हमने आपके लीडर को दूसरी बार फिर बुला रहा हूं आप अपने लीडर का सम्मान करें हमने आपके लोपी हैं और अगर मैं उनको दूसरी बार बुला रहा हूं उनको बिठा दिया माननी सदस को तो किरिपया आप लोग तो कम से कमी इस बात को मैं तूसर के से लिए स्पिकर सर इस देश में देलेतों की आदिवासियों की पिछड़ों की बात उठाता है जो भी उनके लिए लड़ता है उसको गाली खाना ही पड़ता है और मैं ये सब गालियां मैं ये सब गालियां खुशी से खुशी से खाऊंगा क्योंकि महाभारत की बात हुई तो महाभारत में अरजुन को सिर्फ मच्ची की आँख दिख रही थी उसी प्रकार मुझे सिर्फ मच्ची की आँख दिख रही है जाती जंगरना हम करा के दिखाएंगे आपको जितनी गाली देनी है आप दीजिए हम खुशी से लेंगे आपको बोलने का उसर दे रहा हूं तो कम से कम गवरो जी आपके बोलने के बाद ऐसी परिस्तिता क्रेट करें कि सद्जिए अनुराग ठाकुर जी ने मुझे गाली मुझे इंसल्ट किया है मगर मैं अनुराग ठाकुर जी से कोई माफी नहीं चाहता हूं मुझे कोई माफी की जरूरत नहीं है मैं लड़ाई लड़ रहा हूं जितनी आपको गाली देनी है मैं आपसे कभी माफी नहीं चाहिए राहूल गान्दी जी मैं चेर पर हूँ और चेर का काम है कि अगर कहीं भी कोई असंसदी या किसी को गाली दी गई तो मैं उसको देखूँगा अगर अगर दी है तो मैं उसको करवाई का हिस्था दिखवा कि उसको इसको इसको सुन ना हो सुन ना हो सवापति जी मेरा आपसे केवा इतना निवेदन है मानिनी मंती रहे हैं बड़े दल के नेता हैं मंती रहे हैं बड़ी बात कर रहे थे मैं महामारस, सुकुनी, ये सब बाते कह रहे हैं, तो दुरुधन तक यहां ले आईए वे केवल सवापदी महुद है, इनसे ये पूछना चाहता हूँ आपने जाती कैसे पूछ लिए, बताईए बस आप जाती कैसे पूछ सकते हैं आप जाती कैसे पूछ सकते हैं, आप जाती काई पूछ तुम अब मान्ये सभावती जी उस समय के परधान मंतरी स्वर्गे आरजी वान जी ने यही कहा था कि OBC के अरक्षन का विरोध करता हैं यह तो सदन में हैं RG1 ने कहा था कि मैं OBC को अरक्षन का विरोध करता हैं अब यह तैय करें कि वो सही थे या यह सही हैं। और आपकी पार्टी गलत थी कि आप गलत हैं। और वो पिछड़ा विरोधी थे कि आप पिछड़े के पक्ष में हो। और उस समय की पूरव परधान मंतरी आई जी ने कहा था कि जात पर ना पात पर। अबे मैंने तो कानी सर उस समय कहा गया था और इसी तरह से ही मंडलायोग की रिपोर्ट हो काका कालेलकर की रिपोर्ट हो इस पर कौन वर्षों तक बैठा रहा सर जबाब देना होगा उनको कौन देगा जबाब। अगर उस समय को लागू कर दिया होता तो आज OBC के अधिकारी भी जादा होते भाखी भी होते और यही नहीं सही। इन्होंने जलित के साथ, आदीवासी के साथ, OBC के साथ विरोध किया, OBC कमिशन को तो सम्विधानिक दर्जा भी नहीं दिया, अगर सम्विधानिक दर्जा दिया तो मोधी सरकार ने आकर दिया है मानने तकी और मैं इस सदन के लिए पढ़ देता हूं सर, नहरुजी ने उननी सो इकाचन में आरक्षन के विरूत में लिखाता, I quote, I react strongly against anything which leads to inefficiency and second rate standards, I want my country to be a first class country in everything, the moment we encourage the second rate, we are lost, I unquote, ये किस ने कहा, देश के पहले पर्धान मंत्री ने कहा, आप उससे सहमत हो के नहीं सहमत हो बताईए, माफी मांगोगे उसके लेकि नहीं मांगोगे, प्रिप्रा चेहर को अड्रेस करें, आप चेहर को अड्रेस करें अनरागी, सर में इतने ही कहूंगा, और समाप करें, लह यह सारी बाते अगर आप देखेंगे सब का साथ सबका साथ सबका विकासमने किया अगर किसी को राश्टेपती बनाया गया तो कलाम साब को अट विहरी वाजपेजी की सरकार में बनाया गया रामनाथ जी को ऐसी समातिवी जी आते दे राश्ट में बना गया तो मोधी जी की पहली सरकार में बना गया एक महिला ट्राइबल को अपनी ख्शमता के दार पर अगर देश का राश्ट में बना गया तो दृप्टी मृंवर्भु क हमारी सेखार दे अगर OBC करदान मंतरी है तो आज को यह पर्दान मंत्री मोती जी है? आज सबसे ज़्यादा मंत्री HCSTOBC है तो हमारी सरकार में सर मैं इतना ही कहूंगा सर मैं दो मिनिट में खत्र नहीं सर जो मिनिट में सर यह MSP की बात कर रहे थे सर MSP कौन लाया? MSP की सर 61 के यूग में उस समय के पहले पहले पर्दान मंत्री जी नहीं लाए लेकिन इन्हों ने उसको गरेंटी क्यों नहीं दिया भई? 61 के बाद 66 में आप लाए आप इतने सालों तो क्या करते रहें? क्यों नहीं आपने प्रप्रावदान उसका किया? सर दूसरा में कहना चाहता हूँ करनाटक में 1200 किसानों की आतमत होगी 1200 किसानों ने गए आप मिलने के लिए कितने SCST OBC थे? कितने SCST OBC थे? सर वहां के OBC का पैसा SCST का पैसा उनका बजट 34% करनाटक में खतम करके लग कर दिया पूछा आपने क्या उनसे कौन के लिए और सर यही नहीं मैं पूछता हूँ सर सर मैं पूछता हूँ उनमें से सर अब आप संचित की समाफ करें सर एक मैं कहना चाहता हूँ सर सर आप देखिए OBC के लिए आज OBC का कोटा खतम करके अगर मुसलमान को अरेक्षन देने की बात कोई करता है तो आपकी आंधरा करनाटक आपके कहने पर वो लोग करने के बात करते हैं आप यह आप OBC की बात करते हैं मानिया सभापती जी मैं एक बात और कहना चाहता हूँ यहाँ पर एक बात कारगिल के समय सबसे यादा शाहद दी तो हिमाजल के वीर सबुते ने दी शार परमीर चक्रव जेता हुए तो हमारे याच हुए वान रेक वान पेंशन ये बाद साल साल सक इन दी अगर दी तो परदान मंत्री नेरेंद बोधिजी ने आ कर दी और यहीं ही सर अगनी वीरियोजना में 100% एंप्लॉइमेंट की गरंटी है और हमारी एंटरपर्ट तर एक बात आंत में लास्ट बात कह रहा हूं सर ये लास्ट है सर में एक बात ही है लाकरी बात कह रहा हूं सर युवाओं के लिए पजट में बहुत कुछ है नौकरी से लेके इंटरंशिप से लेके बाकिसब मैं निर्मला जी को और परदान मंतरी जी को बहुत बहुत उसके लिए बढ़ाई देता हूं सर पेस सेक्टर के लिए एक जार पेफ वेंचर केपिनल फंड भी दिया गया सर जिस देश में स्पेस के नाम पर शायद बहुत कम कुछ दिखता था आज चंदरयान मिशन की सफलता के करन दुनिया का पहला देश भारत बना है सर यहीं नहीं सर इनके समय हेमराज का गला रेत कर लेगे थे वाप इसने लायते हमने सर्जिकल स्ट्राइक करके हमने सेड़ा को पशबूत किया सर अखरी लाइन है सर तीस सेकिंड सर आखरी लाइन सर यह कहते देश में डर का माहुद सर मैं इतने ही कहूंगा डर का महौल है अपराधियों में डर का महौल है प्रस्टाचारियों में सर यह मैं इतने ही कहूंगा यह जन भावनाओं का भजजट है जिसका पूरा स़धन पूरी पुरी पृछंचा करता है और इनको और माननने पर दान्मांतर जी को बहुत बहुत बदा है और बात रखेट पृदीप पारी की रही यहां प्रुडियर की रही हिस यहां था खुरुड़ी हु है रही मै यहां जीपलिज व항 समते हैं रही नहला करहा है worshändig कर लीजी अप्ताय कर लीए आप लों में TOP-PARDEEP पाडी हुए SPRes Branch Mr Chairman, sir Let me point out, he has repeatedly taken my name Sir, he has repeatedly taken my name I have very difficult problem Just wait, just wait बॉल आउन्गर्स का नाम पर अंडमान में चार जगह में औक्टवर में और डिल्काम सुरू हो जाएगा यह मोदी जी मोदी जी मोदी जी हो नहीं है नंबर तू नंबर टू भाई पर दिप किसने पर चाता सार भाई परदीप मारजा पूरी इंपल का राजा लोग आये थे चेन गैंग बना के जेल बनाया था भाई परदीप इस पार्टी ने इस पार्टी ने भाई परदीब बिचा था कैसी लोग का नाम पर जू अखिलने का नाम पर बचाया था मैं बिस्टिब उदर आए के पनाया हुब जाइन बात्मात एक जाइन बार्थ पार्थ बारिक जाए जाय। Under Rule 353, the Honorable Member has no business taking my name repeatedly without requiring notice, and the notice was not given. . 353 he has repeatedly taken my name without notice. . I have the right to respond, sir. Sir I have the right to respond, do I not? The gentleman has repeatedly taken my name and quoted me, I should be grateful that he has revived a 35 year old book of mine, which he has quoted extensively the great Indian novel published in 1989 which is a satirical novel which unfortunately the gentleman has missed the satire I do want to point out sir that the fact is that we have recently fought the elections of 2024 and not the elections of 1989 so that's the first point is to understand the context in which this has been written second and more important sir I think it's important to understand that whereas many things have been said in the course of writing novels there are also many subsequent books I have written which he could have quoted where he may be somewhat less happy with the result and thirdly sir as far as there are many many people on that side of the fence who have said many things far more recently against their own party which he should remember can also be quoted back in there so I think at this point sir this is not a literary discussion I'm grateful for this but I don't believe this is the right way to proceed in this matter thank you sir sir आपको मेने एलाओ नी किया ने एक प्रेम प्रेम जंदर जी प्लीज प्लीज माननिये वितमंती जी लेज बेटे-बेटे नहीं Sir, thank you